जो मैं इंटल मैट क्लास 10 चैप्टर 8 का लास्ट पार्ट कर लेते हैं मैं हूँ हरी सर और आप सभी बच्चे देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल चलो कदम बढ़ाएं जो बच्चे हिंदी मीडिय में पढ़ते हैं उनके लिए अलग से चैनल है जिसका नाम है म ये करना शुरू करते हैं तो बच्चों क्विश्चे नमबर 46 यहां पर क्विश्चे नमबर 46 सकते हैं बच्चों यह रहा आपके शामने ठीक है रहा है फिए एँ और और इस टेप का क्वेश्ट यहां पर ad की लेंट में नहीं दी हुई है लेकिन जब मैंने पुराना मेंटल मेंट चेक किया काफी पुराना था तो उसमें यह 14 गीवन है हो सकता है मिस्प्रिंट हो गया हो ठीक है तो आई करना शुरू करते हैं अब बच्चों यहां पर आप देख रहे हैं यह एक या एक रेक्टेंगल है ठीक है रेक्टेंगल का एक यह एक यहां पर यह ठीटा अवर्ड़ा बनावा तो यहाँ पर जो भी हमने ले लेना 10 theta sin theta cos theta लेना तो जिस base पर बना हो जिस line पर बना होता हो उसे base बोलते हैं यह base है तो यह perpendicular हो गया ठीक है और हमें जो find out करनी है यानि base की तो length given है साथ ही हमने high pot news के length find out करने क्योंकि 90 degree के position high pot news होता है तो a e find out करना है ठीक है अब यहाँ पर यह base की given है base by h b by h यह होता है cos theta में किसमें होता है cos theta में होता है क्या होता है b by h ठीक है और cos theta कितना है 60 degree है बच्चों यह रहा तो b b क्या है 40 degree sorry 40 cm है और h हमें find out करनी है यानि a e हमें find out करनी है ठीक है अब देखिए सबसे पहले cos 60 का मान होता है 1 बटा 2 ठीक है cos 60 degree का मान कितना होता है 1 बटा 2 होता है तो 40 by a e ठीक है cross multiply कर देते हैं तो a e को 1 से किया a e आ गया और equal 40 into 2 तो a e की value आ गए 40 to 80 तो 80 cm आ गए बच्चों यह question आपका solve हो गया ठीक है और इसी परकार यदि आपको d e के length find out करनी है तो d e के length भी आप find out कर सकते हैं आईए करते है question number 47 ठीक है यह रहा आपके सामने तो question number 47 क्या कहता है इसमें भी हमें find out करनी है find ac plus ad ac यह ac रहा और यह ad ठीक है यह हमें find out करनी है तो सबसे पहले बच्चों हम ac find out कर लेते हैं तो ac लगते है abc triangle में तो in triangle abc ठीक है abc में और यहाँ पर यह angle दिया तो that means bc जे base और ab क्या हो गया है perpendicular हो गया तो perpendicular by hypotenuse ठीक है p by h p by h यह होता है sin theta में तो sin theta क्या होता है p by h यानि ab बटे ac ठीक है इस तरीके से और theta की theta कितना दिया हुआ sin 60 दिया हुआ है कितना दिया हुआ sin 60 तो ab by ac ठीक है लिखेंगे हमें से तो sin 60 की value होती है बच्चों root 3 by 2 ठीक है और ab ab है 60 और ac में find out करनी है तो आईए कर लेते हैं तो cross multiply तो ac की multiply root 3 से हो जाएगी और 60 की multiply 2 से हो जाएगी अब root 3 इदर multiply की form में इदर आकर ये divide की form में आ जाएगा इस तरीके से ये आ गया ठीक है यहाँ पर आ गया साथ ही हम क्या करेंगे इसका रेसलाइज कर देते हैं तो root 3 से numerator को भी multiply कर देना है और denominator को भी multiply कर देना है तो यह आ जाएगा कितना 62 जा कितना होता है 120 होता है बच्चो और root 3 ठीक है और root 3 को root 3 से multiply करते तो 3 आ जाता है साथ ही 3 से अब 120 को divide कर सकते है 3 बंजा 3 3 4 जा 12 0 की 0 तो कितना आ गया 40 root 3 आ गया बच्चो ac की length आ गई ठीक है अब हमें देखो क्योंकि ये एक rectangle है क्या ये एक rectangle है अगर हम BC की length find out कर लें तो BC equal होगी AD के ठीक है पोजी side of rectangle तो आए BC की length find out कर लेते हैं तो BC की length find out करने के लिए यहाँ पर आपको perpendicular की दी हुई है आपको base की निकालनी है तो यानि 10 से ले लीजिए इन triangle एक बार फिर ले लेता हूँ मैं इन triangle ABC ABC ठीक है 1060 1060 degree तो perpendicular by base यानि की AB या 60 लिख लीजिए खाली और BC इदर और 1060 की वल्यों ओते है root 3 तो equal 60 by BC ठीक साथी cross multiply कर देते हैं तो कितना आजाएगा BC equal 60 by root 3 आजाएगा आए यहाँ पर भी हम कर लेते हैं rationalize कर लेते हैं तो root 3 को numerator से भी multiply करना है और denominator से भी multiply कर देना है तो यहाँ पर आएगा 60 root 3 ठीक है और root 3 को root 3 से multiply करते तो 3 आजाएगा और 3 से जब इसको divide करेंगे तो कितना आजाएगा 20 आजाएगा तो 20 root 3 यह आपका क्या आगया BC के लिए था गई किसके आगया BC के लिए था गई अब बच्चो मैं आपको एक इसी page पर मैं आपको दिखाता हूँ बना कर ठीक है ना इस पर बना कर दिखाते हैं हाला कि इस पर दूसरा question है तो मैं इस पर करके दिखाता हूँ अब यह देखिए अब सबसे पहले BC equal AD ठीक है यहाँ पर लिख देते हैं opposite sides of rectangle ठीक है यह आगे तो जो BC की length है वही किसकी होगी AD यहाँ पर AD ठीक है जो BC की length होगी वही AD की होगी और हमें find क्या करना है AC plus AD यह find out करना है तो AC की length तो हमारे सामने आ चुकी है ठीक है 40 plus sorry 40 root 3 और plus AD AD किसके equal है BC के equal है तो जो BC की length होगी वह AD की length होगी तो 20 root 3 ठीक है और यहाँ पर मैं लिख भी देता हूँ कोई दिक्कत नहीं है कि AD equal BC equal 20 root 3 इस तरीके से ठीक है तो दोनों को add किया तो 40 plus 20 हो गया 60 60 root 3 यह आपका answer आ गया और इसको centimeter लिख देते हैं बच्चों यह question आपका solve हो गया ठीक है find the height of tower AB की height find out करनी है और meter में find out करनी है किस में find out करनी है मीटर में centimeter में given है ठीक है तो सबसे पहले triangle लेंगे triangle ABC आईए in triangle ABC ठीक है ABC triangle में तो 10 theta 10 theta equal होता है P by B यानि AB by BC ठीक है और 10 theta आईए AB AB की तुलेंद find out करनी है BC is 6 ठीक है तो यह 10 theta की value आ गई इसको equation 1 माल लीजिए अब हम लेंगे triangle ABD अब triangle लेनी है ABD तो in triangle ABD अब ABD में जो theta लेना वो यह D पर बना हुआ है तो उसको भी लेंगे 10 से 10 theta sorry 10 90 minus theta है 90 degree minus theta यह दिया हुआ ठीक है और equal होता है P by B base में है BC plus CD ठीक है तो plus कर देते हैं तो 6 plus 7.5 इस तरीके से आईए तो AB और 6 और 7 यहाँ पर 6 और 7 होता है 13 13.5 आगया ठीक है यह आगई AB के लेन अब sorry 10 90 minus theta हो 10 90 minus theta equal होता है बच्चों कोट theta के ठीक है तो यहाँ पर मैं इस तरीके से लिख देता हूँ ठीक है अब यह आगए equation 2 अब हम क्या करेंगे हमें निकालने है AB के लेन तो 10 और 1 और समिकन equation 1 और equation 2 हिंदी में समिकन बोलते हैं तो इनको दोनों को multiply कर देते हैं ठीक है आईए करना शुरू करते हैं इधर तो 10 theta into quote theta ठीक है इनकी value को भी multiply कर देते हैं AB by 6 multiply AB by 13.5 इस तरीके से आईए इस तरफ कर लेते हैं अब 10 theta और quote theta होता equal 1 by 10 के तो इसकी जगह 1 by 10 लिखा जा सकता है ठीक है यह लिख दिया और AB को AB से multiply क्या आ गया AB square आ गया ठीक है अब 6 को 13.5 से multiply कर लेते हैं 6 5 जा 30 carry 3 6 3 जा 18 और 3 21 ठीक carry 2 6 बंजा 6 और 2 80 और sorry 8 और यहां पर 1 digit के बाद decimal तो 1 digit के बाद decimal लगा दिया और 10 theta से 10 theta हमने काट दिया अब क्या करेंगे अब इधर 81 को 1 से multiply कर दो तो इस तरीके से आ जाएगा AB square equal to 81 ठीक है अब एक B की value निकालनी है तो 81 इधर ही square था equal के size इधर लेका है तो इस root में change कर देना और 81 का root होता है बच्चो 9 तो 9 cm आ गए ठीक है लेकिन हमें जो length निकालनी है वो meter में निकालनी है तो 9 cm के meter बना ले तो 9 by 100 meter होते हैं या फिर हम इसको ली सकते हैं 9 और इसमें 2 0 तो 2 digit के बाद decimal इधर लगा लेते हैं तो इसमें तो 1 है तो 1 digit यह आ गया और इधर इस तरीके से यह meter आ ले तो यह आपका answer बन गया अगर by chance आप question में यहां तक कर दें मतलब exam में कर दें किसी भी quiz में बोल दें तो I think गलत नहीं होगा लेकिन यह accurate answer यह क्योंकि meter में इसको find out करना है ठीक है आए करेंगे question number 49 तो question number 49 क्या कहता है देखो find qs find out करनी है qs यानि यह qs अब qs में एक तो qr लगती है और एक लगती है sr ठीक है तो इस तरीके से पहले हम qr की लेंथ निकालेंगे फिर sr की निकालेंगे दोनों को add कर देंगे तो qs की लेंथ आ जाएगी ठीक है आए निकालते हैं तो सब उसे पहले in triangle pkr pkr ले ले लेते हैं बच्चो pkr triangle ठीक है pkr में देखो perpendicular की given है base की निकाल नहीं है तो 10 में आता यह तो यहाँ पर दिया हुआ 1045 degree दिया हुआ है और 1045 यानि कि क्या लिख दें यहाँ पर p by b लिख लेते हैं और 1045 की value क्या होती है बच्चो क्या होती है 1 होती है तो इसकी जगे 1 लिख सकते है ठीक है और pp kya है बच्चो यहाँ पर p है 10 और qr हमें निकालनी है तो इस तरीके से cross multiply करें तो qr की length यहाँ पर आ गई है qr की length आगई 10 cm ठीक qr की length आगई अब हमें निकालनी है sr की length तो अब हमें triangle लेना इन triangle यह ले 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 tsr ठी के tsr अब इस triangle में hyperneuse की length की होने है और base की निकालनी है बच्चो किसकी निकालनी है base की निकालनी है तो अब base by h यह b by h होता है cos में होता है बच्चो cos theta में होता है और यहाँ पर cos 60 दिया हुआ है तो cos 60 बराबर होगा b by h यानि rs by 60 लिख देता हूं में ठीक है और cos 60 की value होत और अब कर देना cross multiply rs को 2 के साथ होगा तो इधर मैं कर लेता हूं 2rs आ जाएगा और 16 को 1 के साथ करें तो 16 आ गया ठीक है इस तरीके से rs की value निकालनी है तो 16 2 इधर multiply में इधर आ करिए divide में आ गया 2 से इसको divide किया तो hit आ गया तो rs की value के आ गयी बच्चो 8 cm आ गयी ठीक ह हमें क्या find out करने qs की length find out करने है और qs में 2 लगती है एक तो qr लगती है और plus rs लगती है तो qr की length हम निकाल चुके जो है 10 cm और rs की length आ गई है 8 cm दोनों को add किया ठीक है तो दोनों को add कर देते हैं तो आ जाती बच्चो 18 cm यही आपका answer हो गया ठीक है आए अब हम करेंग इस पार्ट का last question जो आपके सामने है यह रहा question number 50 ठीक है न तो अब इसके अंदर हमें निकालनी है AB के length निकालनी है AB के length निकालनी है वो भी निकालनी है मीटर में निकालनी है ठीक है मीटर तो दिया हुआ है already मीटर कोई बात नहीं चलो AB के लेंद तो सबसे पहले intra angle यह नि माल लेते हैं तो यहाँ पर लेते हैं 1060 ठीक है 1060 बहुत 10 क्यों लिया हमने क्योंकि P by B यानि perpendicular by base 1060 में आता है और यहाँ पर यह लिख देता हूँ AB by BC ठीक है AB के लिए तो निकालनी है न में तो और 1060 की value होती है बच्चो रूट 3 ठीक है इस तरीके से AB by BC आ गया और cross multiply कर तो इस तरीके से तो AB की value यहाँ पर निकलकर आ गई कितनी रूट 3 BC ठीक है इस तरीके से equation 1 हो गई अब हम लेंगे triangle दूसरी है triangle ले लो ABD ठीक है अब in triangle ABD ABD ले ले लेते हैं अब ABD में भी हमें निकालनी है AB के लिए निकालनी है तो यानि perpendicular by base ठीक है तो यह 1030 की value इसमें दिए यह 10 theta में आता तो 1030 लिख लिजिए यहाँ पर और 1030 यानि perpendicular AB by base base क्या है BC जमा 20 ठीक है BC जमा 20 और 20 जो होना CD की length है ठीक है इस तरीके से लिखेंगे अब 1030 की value होती है बच्चो 1 by root 3 और AB by BC plus 20 इस तरीके से ठीक है अब cross multiply कर देते हैं तो यहाँ पर आ जाएगा बच इस तरीके से आएगा BC plus 20 by root 3 और इधर आ जाएगी AB की value आ जाएगी ठीक है इस तरीके से अब देखो बच्चो यह equation आ गई 2 और 1 और 2 से अगर हम लें ठीक है यहाँ भी AB की value है और यहाँ भी AB की value है तो इसका मतलब दोनों की value equal होगी तो दोनों की value को equal रख देना है ठीक ह यहाँ पर मैं लिख देता हूँ from 1 and 2 ठीक है इस तरीके से तो root 3 BC और equal BC plus 20 by root 3 इस तरीके से लिख सकते हैं अब इस root 3 को आप इधर ले आए इधर यह divide में इधर आ करें multiply में हो जाएगा अब जब root 3 को root 3 से multiply करते हैं तो कितना आ जाएगा 3 BC आ जाएगा और इधर BC plus 20 आ गय आए तो 3 BC इधर यह plus का इधर आकर यह minus का हो गया और यहाँ पर क्या बचा 20 बचा ठीक है आगे कर लेते हैं अब 3 BC में से 1 BC minus कर दो तो 2 BC आ गया ठीक है और equal 20 आ गया अब फिर आगे कर लेते हैं BC की value निकाल लेते हैं तो BC यहाँ पर 2 multiply में इधर आ कर यह divide में आ जाएगा तो 20 by 2 तो यह आ गई बच्चो BC की value आ गई 10 meter ठीक है अब हमें लेकिन हमें तो BC की नहीं निकाल लेती हमें AB की value निकाल लेती तो आप एसा काम करें कि इस BC की value ने equation 1 में put कर दे ठीक है यह जो BC की value आई है equation 1 में put कर दे आईए यहाँ पर लिख देते हैं put value of BC in 1 ठीक है तो यहाँ पर देखो AB लिखा हुआ है root 3 लिखा हुआ है और आगे लिखा है BC तो BC की जगे BC की value कर पूट कर देते हैं या फिर आप इसको इस तरीके से लिख सकते हैं AB equal 10 root 3 ठीक है और इसके आगे लि तो यह video complete हो गई है आपको यह part यह chapter कैसा लगा मुझे जरूर बताएं और हाँ इसमें से सीख कर दूसरी बच्चों को जरूर शिखाना मैं बार बार बोलता हूं कि मेरे देखो मैं आपको guide करता हूं teacher school में आपके guide करते हैं लेकिन उससे guide करने से आपके marks नहीं आएंगे ज फिर आप practice जादा से जादा कीजिए अकेले में कीजिए ताकि आपके अच्छी rank आ सके अच्छे marks आ सके मुझे बड़ी खुशी होगी मिलेंगे next part में till then thank you